नमस्कार, आप सभी को सोमवती अमावस्या की ढेर सारी शुभकामनाएं। स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Sangeeta's pen. भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती का आशीर्वाद हम सभी पर बना रहे। भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती के आशीर्वाद से हम सभी को हमारे जीवन के हर एक मनोवांछित फल की प्राप्ति हो, हर एक इच्छा पूरी हो। आज की इस वीडियो में हम सभी जानेंगे सोमवती अमावस्या की व्रत कथा के विषय में। अगर ये कथा आपको अच्छी लगे तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, साथ ही कमेंट करके ओम नमः शिवाय अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करें। ऐसी जानकारियों के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आइए शुरू करते हैं सोमवती अमावस्या की व्रत कथा। ओम नमः शिवाय। लेकिन व्रत कथा जानने से पहले जानते हैं कि इस वर्ष भाद्रपद माह में सोमवती अमावस्या कब है और इसकी पूजा का क्या महत्व है, शुभ मुहूर्त क्या है पूजा का। इसके बाद मैं आपको सोमवती अमावस्या की दो व्रत कथाएं बताऊंगी। दोनों कथाओं का अपना अपना महत्व है, आप दोनों ही कथा इस वीडियो के माध्यम से सुन सकते हैं। तो आइए पहले जानते हैं कि भाद्रपद माह में सोमवती अमावस्या कब है। अगर हमारे हिंदू धर्म की बात करें तो हिंदू धर्म में भाद्रपद माह में पड़ने वाली सोमवती अमावस्या का बहुत ज्यादा महत्व है। इस दिन भगवान शिव और माता पार्वती की विधि विधान से पूजा की जाती है। शिव मंदिरों में बहुत भीड़ होती है। इस दिन सोमवती अमावस्या के दिन शिव मंदिर जाकर पूजा अर्चना करना, शिव जी पर एक लोटा सच्चे मन से जल अर्पित करना बहुत ही शुभ माना जाता है। और इस दिन जो महिलाएं व्रत करती हैं उसका बहुत अधिक महत्व होता है। व्रत करने के बाद व्रत कथा सुनने से बहुत ही पुण्य की प्राप्ति होती है। इस दिन शिव जी की और माता पार्वती की एक साथ पूजा करने से अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। ये तो था व्रत के विषय में संक्षिप्त में जानकारी। अब बात करते हैं कि भाद्रपद माह में सोमवती अमावस्या कब है। भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि जो है वो सोमवार दो सितंबर के दिन शुरू हो रही है सुबह पाँच बजकर इक्कीस मिनट से, और इसका जो समापन होगा तीन सितंबर की सुबह सात बजकर चौवन मिनट पर समापन होगा। अगर बात करें कि उदया तिथि के अनुसार जैसे हम व्रत लेते तो सोमवती अमावस्या का व्रत जो होगा सितंबर के दिन सोमवार के दिन ही रखा जाएगा, क्योंकि उदया तिथि के अनुसार सोमवती अमावस्या सितंबर को हो रही है और सोमवार के दिन होने के कारण ही इस अमावस्या को सोमवती अमावस्या कहते हैं। सोमवती अमावस्या के दिन पूजा के समय इस व्रत कथा को आप अवश्य सुने जो मैं इस वीडियो में आपको बता रही हूँ। अगर आप कथा पढ़ना चाहते हैं, पढ़ सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। अगर कथा को पढ़ नहीं सकते हैं तो ये वीडियो में जो कथा मैं कह रही हूँ इस कथा को सुनना है, इससे भी आपको उतना ही पुण्य मिलेगा जितना अपनी कथा करने से, अपने मुंह से कथा पढ़ने से मिलेगा। कहा जाता है कि सोमवती अमावस्या की व्रत कथा को जो भी महिलाएं सुनती हैं या पढ़ती हैं, महिलाओं को अखंड सौभाग्य का आशीर्वाद मिलता है। और अगर कुंवारी कन्याएं इस कथा को सुनती हैं या पढ़ती हैं तो उनको भी मनचाहा वर मिलता है। तो अब बात करते हैं सोमवती अमावस्या के व्रत की कथा के विषय में। एक समय की बात है, एक साहूकार था जिसकी एक बेटी और सात बेटे थे।
उनके सभी बेटों का विवाह हो चुका था, जबकि बेटी अभी अविवाहित थी। इस बात से साहूकारनी बहुत परेशान रहती थी। साहूकार एक साधु का परम भक्त था जो अक्सर भिक्षा लेने उन और उन्हें आशीर्वाद देने उनके घर आता रहता था। साहूकार की पत्नी ने देखा कि साधु ने उनकी सभी बहुओं को समृद्ध जीवन का आशीर्वाद दिया और सभी से भिक्षा ले लेते थे, लेकिन उन्होंने कभी उनकी बेटी को कोई आशीर्वाद नहीं दिया और ना ही बेटी द्वारा दी गई भिक्षा को लेते थे। इसके बारे में जब उस साहूकारनी ने साधु से पूछा तो बिना कुछ कहे वहां से चले गए। इससे साहूकार की पत्नी को बहुत ज्यादा शक हुआ और वो परेशान रहने लगी। जो कुछ भी हो रहा था उससे वो बहुत चिंतित रहने लगी थी। उन्होंने अपने परिवार से एक पंडित की सलाह ली और अनुरोध किया कि वह उनकी बेटी की कुंडली को पढ़े। जब पंडित जी ने कुंडली पढ़ी तो उन्होंने बताया कि अगर उनकी बेटी का विवाह हुआ तो उसे अपना शेष जीवन विधवा के रूप में ही बिताना पड़ेगा। हालांकि पंडित जी ने कहा कि अगर उनकी बेटी द्वीप पर रहने वाली एक विशेष धोबिन से सिंदूर लेकर आए और उसको सोमवती अमावस्या के व्रत के दिन अपने मांग पर भर ले तो इससे उसका भाग्य बदल सकता है। साहूकार की बेटी अपने एक भाई के साथ समुद्र तट की ओर चली गई और समुद्र पार करने के तरीकों की तलाश करने लगी। इस दौरान उसने देखा कि वहां एक गिद्ध का घोंसला था जहां पर कुछ गिद्ध रह रहे। जिस पेड़ पर गिद्ध का परिवार रहता था उस पेड़ पर एक सांप चढ़ गया और मादा गिद्ध ने जो अंडे दिए थे उन सभी अंडों को खा गया, क्योंकि गिद्ध भोजन की तलाश में गए हुए थे और कोई भी उस घोंसले की सुरक्षा के लिए नहीं था, इसलिए सांप ने गिद्ध के पूरे परिवार को ही तबाह कर दिया। इसके बाद लड़की ने खतरे को देखा और सांप को मार डाला और गिद्धों को उस परेशानी से मुक्त कर दिया, क्योंकि ये सांप बार बार ऐसे ही करता था और गिद्ध के परिवार को इसी तरीके से खत्म करता था। इससे गिद्ध भी बहुत खुश हुए कि लड़की ने सांप को मार दिया है और उसे समुद्र पार करने और द्वीप पर पहुंचने में उसकी सहायता की। उस द्वीप पर पहुंचकर साहूकार की बेटी ने धोबिन का घर ढूंढा और धोबिन के कार्यों में उसका हाथ बटाने लग गई, इसका सहायता करने लग गई। धोबिन बहुत प्रसन्न हुई उस लड़की के अच्छे व्यवहार से और एक बार जब धोबिन को उसके अच्छे कामों के बारे में पता चला, उसके व्यवहार के बारे में पता चला, तो उसने उस साहूकारनी की बेटी से सारी बातें पूछी और जब साहूकार की बेटी ने सारी बातें बताई तो धोबिन ने उसे आशीर्वाद दिया और साथ ही अपने हाथों से सिंदूर देकर उसके जीवन की खुशहाली की कामना की और भविष्य में उसके सुखमय और समृद्ध विवाह का उसे आशीर्वाद दिया।
इसके बाद साहूकार की बेटी अपने घर वापस आ जाती है और सोमवती अमावस्या का व्रत करती है और विवाह करके सुखी जीवन व्यतीत करती है। तो इस वीडियो में हमने जाना कि सोमवती अमावस्या भाद्रपद माह में 2024 में कब है, क्या है पूजा का शुभ मुहूर्त और सोमवती अमावस्या की व्रत कथा क्या है। अगर आपको वीडियो थोड़ी भी उपयोगी लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट में ओम नमः शिवाय लिखें। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हर पूजा पाठ संबंधी, व्रत उपवास संबंधी जानकारी सबसे पहले आपको मिल सके। तो आज का वीडियो यहीं पर समाप्त करती हूँ। सोमवती अमावस्या की अन्य कथाओं के लिए आप मेरे चैनल पर विजिट करें, जिससे आपको अन्य कथाएं भी मिल जाएंगी और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। आप सभी का दिन शुभ रहे। ओम नमः शिवाय।